बड़ी खबर आपको बता दे केंडर सरकार और All India Motor Transport Congress के बीच हर्ताल खत्म करने पर सहमती बन चुकी है इसके बाद सरकार की तरफ से हर्ताल पर गए ट्रॉक ड्राइवरों से काम पर लोटने की अपील की गई केंडर सरकार के मताबक हिटन रन पर नए कानून अभी लागू नहीं हुए है और All India Motor Transport Congress के चर्चा के बाद ही नए कानून और प्राबधान लागू होंगे मंगलवार को ड्राइवरों की नाराजगी दूर करने के लिए देश की ट्रांसपोर्टर्स के बड़े संगठन तो हिटन रन मामले पर गतिरोद सुलत चुका है इस वक्त की सबसे बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं दरसल केंडर सबकार और All India Motor Transport Congress के बीच हड़ताल खत्म करने पर अब सहमती बन चुकी है और ट्रक ड्राइवर्स से काम पर लोटने की अपील की गई थी अब वो काम पर लोट चुके हैं और नए कानून अभी लागू नहीं हुए है हिटन रन पर चर्चा के बाद ही ये फैसला लिया जाएगा ये बात बताई गई है तो जिस तरीके से गतिरोद बना हुआ था क्योंकि हिटन रन पर नए कानून अभी लागू नहीं हुए है ऐसे में Motor Transport Congress से चर्चा के बाद ही नए कानून लागू होंगे ये स्थिति को साफ किया गया है जो हम आपको Breaking News में बता रहे हैं अभी नए कानून लागू नहीं हुए है और घ्री सचिप ने ये ट्रंसपूर्टर्स को बताया ट्रक ब्राइवर्ज को बताया कि चर्चा के बाद ही नए कानूनों को लागू किया जाएगा तो जब ग्रीस अचिव का ये बयान सामने आता है उसके बाद गतिरोध सुलचता है तो हिटन रन पर नया कानून अभी लागू नहीं है और दस साल की सजा जुर्माना अभी लागू नहीं है ये जो प्रावधान है जिसको लेकर की कन्फूजन था ये साफ किया गया है सरकार ये बताना चाहती है कि ये नए कानून इवन प्रावधान अभी लागू नहीं हुए हैं हम ये भी बताना चाहते हैं कि बारतिय नयाय साहिता की दारा 162 को लागू करने से पहले All India Motor Transport Congress से विचार विदमर्श करने के बाद ही निरने लिया जाएगा हम All India Motor Transport Congress तता सभी वहां चालकों से अपील करते हैं कि आप अपने अपने कामों पर वापिस लौट आएं और वही अखिल भारतिय Motor Transport Congress की Core Committee की अध्याक्ष बाल मल्कीत सिंग ने कहा कि ये कानून अभी तक लागू नहीं है हमने हर्ताल वापस करने की अपील भी कर दी है कि अपने वाहनों पर आईए अपने वाहन बिना कोई डर के चलाईए हम पूरी टीम आपके लिए 24 बटा 7, 365 दिन हाजिर हैं आप से एक पर फिर अपील करते हैं कि अपने वाहनों पर आईए और वाहन चलाईए और आपकी चिंताएं दूर हुई है